दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेलीविजन एक्ट्रेस simran tomar के full Lifestyle और Biography के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी को simran tomar के बारे में सब कुछ बताने वाला हूं। सो अगर आप simran tomar के फैंस हैं और आप जानना चाहते हैं इनके बारे में सब कुछ, तो आप हमारे वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, simran tomar के निक नेम सिमरन है और ये प्रोफेशन से मॉडल और एक्ट्रेस है। इनका जन्म 14 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को दिल्ली में हुआ था। तो अभी 2023 के अनुसार इनकी एज अभी उनतीस साल है। दोस्तों, अगर बात करें इनके Education के बारे में तो इन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई दिल्ली के ही एक प्राइवेट स्कूल से पूरी की है और इन्होंने अपनी कॉलेज की पढ़ाई गार्गी कॉलेज से ग्रेजुएशन कंप्लीट की है। दोस्तों, अगर बात करें इनके कैरियर के बारे में तो इन्होंने अपनी कैरियर की शुरुआत मॉडलिंग से की। फिर उसके बाद इन्हें साल 2022 में टेलीविजन शो चीकू की मम्मी दूर की में काम करने का मौका मिला और दर्शक इनके एक्टिंग को उस शो में काफी ज्यादा पसंद किया। फिर उसके बाद simran tomar कभी पीछे मुड़कर नहीं देखी और लगातार एक से बढ़कर एक टेलीविजन शो और वेब सीरीज में नजर आई। और यही वजह है कि आज simran tomar किसी पहचान की मोहताज नहीं है और इनके चाहने वालों फैंस की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं simran tomar के फिजिकल स्टेटस के बारे में। तो इनका हाइट पाँच फीट तीन इंच है और वजन लगभग तिरपन केजी है और इनका आई कलर ब्लैक है और हेयर कलर भी ब्लैक है और रिलीजन से यह हिंदू है और नेशनैलिटी से इंडियन। अब बात कर लेते हैं simran tomar के रिलेशनशिप के बारे में। तो दोस्तों, simran tomar अभी सिंगल है और ये अपनी पूरी फोकस अपनी करियर के ऊपर दे रही है। वही अगर बात करें इनके Hobbies के बारे में तो इन्हें ट्रेवलिंग करना काफी ज्यादा पसंद है। अब बात कर लेते हैं कि simran tomar अभी कहाँ रहती है। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि simran tomar करेंटली अपने पूरे परिवार के साथ मुंबई में रहती है। वही अगर बात करें इनके income के बारे में तो दोस्तों, simran tomar पर एपिसोड में काम करने के लिए लगभग सत्तर से अस्सी हजार रुपए चार्ज करती है। अब बात कर लेते हैं इनके Net Worth के बारे में तो दो हज़ार तेईस के अनुसार इनकी Net Worth लगभग चालीस से पैंतालीस लाख रुपए है। तो दोस्तों, अब आप सभी को क्या कहना है और आप सबको simran tomar के बारे में जानकर कैसा लगा, आप सब अपना राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिएगा। और दोस्तों, अगर आप simran tomar के फैंस हैं तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।